नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे पॉडकास्ट चैनल में। आपने हम दोनों को देखा होगा Haryana विधानसभा चुनाव में लगातार हमने कवरेज करी, जनता के तमाम मुद्दे उठाए, चाहे वो छोटे मुद्दे हो बड़े मुद्दे हो, और उन्हीं को मुद्दों को लेकर हमने पूरा हरियाणा चुनाव कवर किया। और अब जब कहा जा रहा था कि Haryana का मुख्यमंत्री कौन बनेगा, इस पे सबका नजरें थी, सब यही जानना चाहते थे कि कौन बनेगा आखिरकार। तो अब इस पर पूरी तरीके से ब्रेक लग चुका है और आज अमित शाह और मनोहर लाल खट्टर की उपस्थिति में Haryana विधायक दल का नेता चुना गया है। इसमें जिस पर बार बार हम कह रहे थे कि जो nayab singh saini हैं, उन पर जिनका छप्पन दिन का कार्यकाल है, उन पर क्या bjp मोहर लगाएगी, तो ये सारे प्रयास अब मिथक हो चुके हैं और यहाँ पर nayab singh saini को विधायक दल का नेता चुना गया है। तो हमारे साथ चंद्रमौलेश्वर जी मौजूद हैं।
जी। राम राम जी।
तो सर बताइए हमें कि किस तरीके का bjp का ये मास्टर स्ट्रोक है Haryana में, जिस तरीके से nayab singh saini ने छप्पन दिन पर वहां पर काम किया और उन्होंने अपनी छाप छोड़ी, तो कितना बड़ा मास्टर स्ट्रोक है ये?
तो सबसे पहले राम राम सभी Haryana के भाइयों को। और जिस तरीके से आपने कहा कि दो दो महीने हम आप और हम मिलकर यहाँ पर चुनाव की कवरेज कर रहे थे, आज जाके वो पूरा आज एक तरीके से समापन क्या आज दिन था कि कौन Haryana का मुख्यमंत्री बनेगा, आज वो तय हो चुका है। कई आप देख रहे होंगे कई मीडिया चैनल में कुछ दिनों से ये एक तरीके से चर्चा चल रही थी कि जिनके नाम पे इस बार bjp ने वहाँ पर चुनाव लड़ा है nayab singh saini के, कई यहाँ पर जो हिंदी मीडिया जो यहाँ पर बड़े-बड़े चैनल हैं, कोई उनको नायाब बोल देता है, नायाब नहीं है वो, सच में nayab singh saini है। तो nayab singh saini ने जो करिश्मा रचा, जो bjp को संजीवनी देने का काम किया इस बार पूरे देश में, और modi जी का चेहरा खिलखिलाने का काम, और अमित शाह जी को एक तरीके से पूरा उनकी मजबूती का जो आज एक जो उन्होंने ज्योति जगाई है bjp में, वो एक है nayab singh saini. और आज उन्हीं का अमित शाह जी और जो मोहन यादव जी हैं आपके मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर, उनको प्रभारी बनाया गया था कि वहाँ पर विधायक दल का बैठक कराई जाए और उसके बाद विधायक दल की बैठक में विधायक दल का नेता चुना जाए। तो आज सर्वसहमति से जो प्रस्ताव रखने वाले भी थे वहाँ पर आपके बिशन बेदी जी थे, जो सबसे वरिष्ठ जो bjp के वहाँ पर एमएलए हैं, और अनिल विज जो पहले कह रहे थे कि मैं भी मुख्यमंत्री का दावेदार हूँ, आज सुबह सुबह उन्होंने कहा था कि मैं कोई मुख्यमंत्री का दावेदार नहीं हूँ। तो एक तरीके से सर्वसहमति से उनका प्रस्ताव रखा गया और अमित शाह जी ने खड़े होते हुए बिल्कुल प्रसन्नचित्त होके, आप वो वीडियो दे-, वीडियो देखिएगा किस तरीके से र-, अ, पहली बार एक yogi आदित्यनाथ जी के लिए जब वहां पर नामों का ऐलान होना था, विधायक दल का यूपी में नेता चुना जाना था, तब अमित शाह जी ऐसे कभी प्रभारी बन के गए थे विधायक दल के किसी दल में नेत-, नेता का चुनाव करने। और आज haryana में क्योंकि लोकसभा का चुनाव ठीक जो विपरीत रहा था, जो bjp की आका-, आकांक्षाएं थी 400 पार की, वो ना होकर उसके उलट बहुमत से नीचे आ गई थी। उससे काफ़ी bjp के जो बड़े-बड़े नेता थे वो काफ़ी, आपने उनका मोराल देखा होगा, उनका फेस देखा होगा, किस तरीके से प्रधानमंत्री का जो चेहरा था जब चुनाव के नतीजे आए थे उस शाम को, काफ़ी एक तरीके से उनको निराशा थी, उनके चेहरे पे साफ झलक रही थी। और आज जो चमक आई है उनके चेहरे पे, उसका मात्र एक कारण है haryana की जनता और nayab singh saini के 56 दिनों का काम। तो आज उनका नाम का प्रस्ताव करते हुए अमित शाह जी ने जैसे ही उनका नाम की घोषणा की, वहां पर तमाम जो साफे पहन के, यहाँ पे केसरिया पगड़ी पहन के वहां पे आपके haryana के 9 विधायक आए थे, लगभग वहां पर bjp के 48 विधायक आए थे और 3 जो निर्दलीय हैं उनका समर्थन भी वो बाहर खड़े हुए थे। तो लगभग 51 लोगों का समर्थन लेते हुए आज nayab singh saini विधायक दल का नेता चुने जा चुके हैं। और जैसे ही अमित शाह ने ये घोषणा की, तमाम जो वहां पर नए विधायक थे उन्होंने वहां पर उनके लिए ताली से स्वागत किया। और सबसे आश्चर्यचकित बात आप ये देखिए कि अमित शाह जी इतने खुश थे, उन्होंने उनकी पीठ थपथपाई। जब कोई बड़ा नेता अगर किसी अपने छोटे नेताओं से मिलते हैं, अब तो वो छोटे रहे नहीं, अब तो वो मुख्यमंत्री बन चुके हैं, दोबारा भी मुख्यमंत्री बन चुके हैं, तो उनकी पीठ थपथपाना, मतलब बड़े नेताओं, आपने modi जी को देखा होगा, कभी वो yogi आदित्यनाथ जी का हाथ पकड़ के ऊपर उठा देते हैं। तो बड़े नेता जब छोटे नेताओं को इस तरीके से सम्मान देते हैं, उनकी जो जीत है, उनका मनोबल बढ़ाते हैं, उनको जो दृश्य, उन्होंने इतनी बड़ी जीत दिलाई है haryana में, पूरे देश में bjp को एक नई आशा और नई आकांक्षा मिल गई है, एक नया उद्देश्य फिर से मिल गया।
मनोबल बढ़ाते हैं।
तो उनका आज एक प-, तरीके से परिणाम मिला है और nayab singh saini आज काफ़ी प्रसन्न है। और bjp के जैसे ही वो विधायक दल के नेता बने, उनको एक तरीके से कांग्रेस को ए, एक तरीके से सटीक जवाब देने के लिए उनको जलेबी से उनका स्वा-, मुंह मीठा कराया गया। बाकी दिन आप देखते होंगे लड्डू से स्वा-, उनका मुंह मीठा कराया जाता है, लेकिन इस बार जो जलेबी है वो आज तक भी haryana की राजनीति में जलेबी एक तरीके से मिठास घोलने का काम कर रही है। और जो rahul gandhi हैं, जो congress party है, उनको लिए कड़वाहट का काम कर रही है। वैसे मिठाई तो होती मीठी, लेकिन कांग्रेस ने जो इतनी अति उत्साहित होके जो जलेबी बांट दी थी सुबह सुबह लगभग 8 बजे जो नतीजे शुरू हुए थे, 8:30 बजे तक उनके कार्यकर्ता किस तरीके से जलेबियां बांट रहे थे। कई ने तो क्विंटल क्विंटल के ऑर्डर दे दिए थे, कई दुकानों पे उनका बकाया है। आज वो स्थानीय जो नेता हैं वो उन दुकानों पर भटक भी नहीं रहे हैं क्योंकि वो अपना पेमेंट मांग रहे हैं, उनको भारी नुकसान हो गया है। तो किस तरीके से आज जलेबी से उनका मुंह मीठा कराया गया। और nayab saini जो नाम है, उनके दो गाने जब हम चुनाव प्रचार में आप और हम मिलकर जाया करते थे haryana में, उनके दो गाने पूरे हर गली में, पूरे haryana में गूंजते रहते थे। सबसे पहले जो अमित सैनी है, उन्होंने बहुत ही सुंदर गाना nayab singh saini पर बनाया है कि मैं का तीन नाम haryana में modi मनोहर नायब से। तो उनका ये जो गाना था वो गली गली में गूंज रहा था। हम जहां भी जा रहे थे हर रैली में यही गाना बज रहा था। और दूसरा है कि nayab saini को बना दिया CM haryana का, ए bjp हम तेरा धन्यवाद करते हैं, अरे nayab saini नाम नहीं ये काम बोला से, और आज पूरे haryana में नाम गूंजे से। तो इस तरीके से nayab singh saini ने जो काम किया छप्पन दिन में 126 काम करने का, और आज जब वो एक तरीके से धन्यवाद करने के लिए वहाँ पर विधायक दल के नेता के रूप में खड़े हुए, तो उन्होंने सबसे पहले अपने युवा, जो उन्होंने घोषणा की थी चुनाव से पहले कि मैं CM पद की शपथ लेने से पहले अपने चौबीस हजार हरियाणवी युवाओं का नौकरी दूंगा, उनको नियुक्ति पत्र खुद अपने हाथों से बांटूंगा। आज उन्होंने ये घोषणा की है कि मेरे शपथ लेने से पहले मैं haryana के चौबीस हजार युवाओं को उनका रिजल्ट जारी करूंगा, फिर शपथ लूंगा और उसके बाद वो उनको नियुक्ति पत्र देंगे। ये बहुत कम होता है कि कोई इतना बड़ा नेता, वो भी ऐसे दिन जब उसको एक तरीके से विधायक दल का नेता बनाया जा रहा हो, उस दिन वो ये ऐलान करता है अपने छात्रों से कि जो मैंने वादा किया था मैं उस वादे पर पक्का हूं, इसीलिए उनका नाम nayab singh saini है। तो एक तरीके से वहाँ के युवा आज काफ़ी खुश हैं, वो भी अब जलेबियाँ बांट रहे हैं क्योंकि कई बच्चों हैं, चौबीस हज़ार बच्चे, उनका रिजल्ट आएगा, उसमें से कई बच्चे जो हैं वो नौकरी लगेंगे, उनको नियुक्ति पत्र मिलेगा। कई जो गरीब बच्चे हैं, हमें पूरे haryana में आपने सुना होगा, क्या बात आपको सबसे ज़्यादा haryana के जो छात्र थे उन्होंने क्या बताया आपको?
वही बताया कि खर्ची पर्ची का जो खर्ची बिना खर्ची पर्ची के नौकरियां लग रही हैं, वो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि न खर्ची पर्ची के बिना वहाँ पे नौकरियां लगी, युवा खुश हैं, यही सरकार चाहते हैं, न कि वो सरकार की जहाँ टेबल के नीचे से खर्ची पर्ची से पैसे देकर नौकरियां पाने से गरीब का बच्चा लग रहा है, तो इससे लोग बहुत खुश थे। युवाओं को बड़ी बड़ी नौकरियां मिल रही हैं, तो इससे लोग बहुत खुश थे।
और जैसे ही आपने ये सुना कि जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं वो कह रहे हैं कि हम अपने लोगों को नौकरी देंगे, कोई कह रहा तो प्रत्याशी थे एक, उनके बेटे कह रहे थे असन से प्रत्याशी हैं, वो कह रहे थे अपने घर भरेंगे हम, अपना जेब भरेंगे पहले।
हम्म, हम्म, हम्म,
एक कह रहे थे, उनके बेटे कह रहे थे कि रोल नंबर लिख लीजिए, कॉलेज के स्टूडेंट से कह रहे थे मैं आपको hooda जी से कहकर नौकरी दिलवाऊंगा।
हम्म,
तो तमाम जो ये बातें थी आपने भी देखी होंगी, जो लोग कह रहे थे उनका यही कहना था, आज bjp के दस साल के राज में कोई आपको ऐसी नौकरी नहीं मिलेगी जिसमें खर्ची पर्ची का सिस्टम चलाओ।
हम्म,
यह बहुत बड़ी बात है उस राज्य में जहां पर hooda जी ने ऐसा सिस्टम बनाया था कि रोहतक और खर्ची पर्ची बोलियां लगती थी,
हम्म, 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 हम्म। भर्ती रोको गैंग चलता था उनके इसमें।
पूरी तरीके से किसी भी गरीब के बच्चे को वहां पर नौकरी नहीं लगने दिया जाता। अपनी जमीन बेचो, अपने जेवर बेचो, तब जाके अगर एक कांस्टेबल की अगर भर्ती में आपको चाहिए तो 20 से 25 लाख रुपए आपको देने पड़ेंगे, फिर भी कोई गारंटी नहीं है कि आपको वो नौकरी मिलेगी। तो एक तरीके से गरीबों को लूटने का काम किया गया था। आज nayab singh saini ने अपना वादा पूरा किया है। कल उनके शपथ होने से पहले आपको उनका एक तरीके से चौबीस हज़ार बच्चों का रिजल्ट भी जारी हो जाएगा। और नए नए जो बच्चे हमसे बात कर रहे थे उनकी खुशियां हम देख के ये देख सकते थे कि उनको ये लगता था कि मेरे बड़े भाई को सरकारी नौकरी लगी है तो मुझे भी लगेगी।
सब यही कहते थे, सब यही कहते थे कि हमारे घर से लगे हैं, बिना खर्ची पर्ची के लगे हैं, तो लोग बहुत खुश हो जाते थे कि हमारा भी नंबर आने वाला है, क्योंकि हम भी तैयारी कर रहे हैं और हमें कुछ देना नहीं पड़ेगा।
गरीब परिवार से हैं।
तो इसीलिए लोग चाहते थे कि bjp सरकार बनी रहे, तो लोग इससे बहुत खुश थे वहाँ पर।
तो जैसे कोई भी मेहनत क्यों करता है, जैसे हम भी मेहनत कर रहे हैं, अगर हमें उसका परिणाम नहीं मिलेगा तो मोटिवेशन कहाँ से मिलेगी? भाई इतनी लोग हजारों लाखों रुपए की अगर आप कोचिंग फीस दे देते हैं, उसके बाद भी अगर आपका बच्चा फिर से अगर आपको रिश्वत देनी पड़ेगी तो कौन उस सरकारी नौकरी की तैयारी करेगा? देखिए किस तरीके से आज युवा जो हैं, कई दूसरे स्टेट में जहाँ पर खर्ची पर्ची का सिस्टम चलता है, जहाँ पर अभी भी कांग्रेस की सरकारें हैं, वहाँ अभी भी वैसे ही बच्चे जो हैं वो सरकारी नौकरी को छोड़ के, उसकी तैयारी को छोड़ के, अपनी शिक्षा को छोड़ के कोई होटल में लगा हुआ है, कोई आपके सड़कों पे काम मजदूरी का काम कर रहा है, कोई दीवार चिन रहा है। यही तो होता है भाई। अगर बच्चों को ये आश्वासन दिया जाए कि आपकी काबिलियत पर आपको नौकरी मिलेगी, हंड्रेड परसेंट मिलेगी, कोई ऐसा नहीं है जो आपकी नौकरी खा सके, कोई इतना मायका लाल नहीं है जो आपकी सरकारी नौकरी जो आपके आपकी है, आपके काबिलियत की है, उसको कोई छीन नहीं सकता है। तब जाके ये भरोसा छात्रों में आता है। और जमकर छात्रों ने फर्स्ट टाइम जो वोटर थे, बच्चियां थी, काफी खुश थी कि हमें जो एक तरीके से जो भर्ती रोको गैंग था कांग्रेस का, देखिए कितना भयंकर एक तरीके से खौफनाक षड्यंत्र किया जाता है कि जो कांग्रेस के जयराम रमेश हैं, जो लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस में देखते होंगे आप, किसी को भी कह देते हैं रोको रोको नहीं देंगे यहाँ इंटरव्यू। जैसे ही हार हुई थी कांग्रेस की, बोले तो नहीं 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 अब यहाँ इंटरव्यू नहीं देंगे। तो वो लगातार कांग्रेस की फजीहत कराते रहते हैं। उन्होंने इन चौबीस हजार बच्चों का रिजल्ट पहले जारी होना था, जब चुनाव की वोटिंग होनी थी उससे पहले जारी होना था, लेकिन ये महानुभाव उन चौबीस हजार बच्चों का एक तरीके से भविष्य को खतरे में डालने के लिए पहले इलेक्शन कमीशन जाते हैं, उस रिजल्ट को रोकते हैं और तब जाके कांग्रेस को आज उन चौबीस हजार छात्रों ने जवाब दे दिया है कि आपकी औकात विपक्ष में रहने की है, वहीं रहिए। जो चौबीस हजार बच्चों का एक तरीके से श्राप कांग्रेस को मिला, चौबीस हजार बच्चे हैं और जो अंतर रहा bjp का और कांग्रेस का वो एक लाख बीस हजार रहा। तो चौबीस हजार तो इतना बड़ा जो एक तरीके से कांग्रेस को आज पछतावा हो रहा होगा कि उन्होंने क्यों रुकवाया ये। तो आज वो मांग भी पूरी हो गई।
bjp में एकदम से पूरा आज चकाचक है, कोई अंतर्भेद नहीं है, कोई वहाँ पर फूट नहीं है। अनिल विज जी भी अब खुश हैं, वो भी अब बधाई दे रहे हैं nayab singh saini को। तो देखिए किस तरीके से वहाँ पर सब अच्छा है और वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस की बात।
चलिए अब ये बात तो होगी, लेकिन nayab singh saini को अब विधायक दल का नेता चुना गया, मुख्यमंत्री वो फिर से बनेंगे। लाडवा में हम गए थे, उनकी विधानसभा क्षेत्र है, तो लोगों ने, कई लोग हमें मिले तो लोगों ने उनके चरित्र के बारे में बताया। थोड़ा बताइए हमारे दर्शकों को कि क्या उनका चरित्र है, कैसे लोग उनको जानते हैं, लोग CM सिटी बनने से कितना खुश थे वहाँ पर लोग, थोड़ा बताइए हमारे दर्शकों को।
तो जैसे आपने लाडवा की बात की, हम लगभग एक हफ्ते वहाँ पर लाडवा में रहे। वहाँ पर bjp का एक कार्यालय लगा रहता था, उस वैसे ही हर गांव-गांव में उनका एक छोटा-छोटा कार्यालय बना हुआ था। वहाँ के लोगों का ये कहना था कि कुरुक्षेत्र को हर कोई जानता है, यमुनानगर को हर कोई जानता है, जाते आप लाडवा से ही रास्ते हो, पर लाडवा को कोई जानता नहीं है। समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ? एक ऐसा चेहरा जो पहली बार बना हो और पूरे haryana में लाडवा की बात हो रही हो, तो वहां के लोग क्यों ना खुश हों। तो खुशी का वहां के लोगों का ठिकाना नहीं था, क्योंकि जो nayab singh saini है उनका एक तरीके से अगर आप कैरेक्टर देखेंगे वो कैसे व्यक्ति हैं, मैं आपको जरा थोड़ा कुछ बात बताता हूं उनके बारे में। वो जब चंडीगढ़ में रहा करते थे, उन्होंने अपने अधिकारियों को निर्देश दे दिया था कि कोई भी haryana का अगर कोई भी आएगा उनको यहाँ पर ठहरने के लिए अच्छी सुविधाएं होनी चाहिए। तमाम वहाँ पर जो होटल है उनको व्यवस्था, एक अच्छी सुविधा जो भी गरीब से गरीब तबके का उनको व्यवस्था के लिए कहा गया था, उनको कोई भी वहाँ पर परेशानी ना हो। उनका जो काम है अगर वो यहाँ आए हैं तो उनका वो काम पूरा होना चाहिए। उन्होंने अधिकारियों को कहा था कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम आ जाए, लेकिन मैं, मुझे चौबीस इंटू सेवन मुझे बताइए कि किसका क्या काम रुका है, मैं उसको करूंगा। क्योंकि nayab singh saini के पास स-, अपने को साबित करने के लिए मात्र पार्टी ने छप्पन दिन का मौका दिया था। खट्टर जी का एक तरीके से एंटी इनकम्बेंसी बहुत थी, उसको भी पार करना था और अपनी एक पहचान भी बनानी थी। तो एक तरीके से छप्पन दिन में उन्होंने एक कायाकल्प किया। वो क-, मैं आपको एक बात बताता हूँ, जब वो रैली करते थे तो वो खाना अपने साथ ले जाते हैं। वो खाना क्या खाते हैं? वो खिचड़ी खाते हैं। गाड़ी में खुद ही घर से लाते हैं, खुद ही अपने टिफिन में से निकाल के खुद ही अपनी प्लेट में रखते हैं और खुद ही उस खिचड़ी को खाते हैं। अब nayab singh saini है कौन? आरएसएस के एक का, कार्यकर्ता रहे हैं, आरएसएस में काम करते रहे, स्वयं सेवक रहे हैं। जब अभी सौ, सौवां जो वर्षगांठ मनाई गई है आपके आरएसएस की, वो तब भी आरएसएस की ड्रेस में एक तरीके से उन्होंने वहाँ पर सौवां वर्षगांठ मनाई। तो एक तरीके से आरएसएस के पक्के स्वयंसेवक हैं, जानते हैं कि घर घर किस तरीके से जो गरीब तबका है वो किस तरीके से अपनी समस्याओं से उलझता है, उसको इस समस्याओं को कैसे समाधान करना है, ये nayab singh saini से अच्छा कोई नहीं जानता है, क्योंकि उन्होंने अपने छोटे से का, एक कार्यकाल में दिखा दिया कि जनता से अगर आप मेल मिलाप करते हो बिना किसी घमंड के, अपने को बड़ा दिखा के कुछ नहीं मिलता इस दुनिया में। जैसे hooda साहब थे, रोहतक के अलावा उन्होंने कुछ देखा नहीं haryana को। आपके गरीब तबके के लोग अगर उनके पास आते थे तो हड़का के उनको भेज देते थे, कोई उनसे बात तक नहीं कर सकता था गरीब तबके का। भाई जो खर्ची पर्ची से आया है उसका वहाँ पर पर्ची लग जाती थी, पहले ही फ़ोन हो जाता था इसको नौकरी देना, इसको हटा देना। कई हमें रोहतक के गरीब जनता मिली, वो दिव्यांग थे, उनकी पत्नी का क्वालिफिक क्वालिफाई हो गई थी, उनका इंटरव्यू भी पूरा हो गया था, लेकिन रातों रात जैसे उनकी ज्वाइनिंग होने वाली थी, लेटर मिलने वाला था, उससे रातों रात पहले किसी दूसरे को दे दिया जाता, जो खर्ची खर्ची पर्ची से जो दबंग था उनकी नौकरी को काट दिया। वो रो रहे थे हमारे कैमरे पे। तो ऐसे लोग भी मिले। तो जो nayab singh saini है, सच, सच में एक haryana के लाल हैं वो, और haryana की जनता को उन्होंने दिखा दिया कि कैसे छत्तीस बिरादरियों का बिना किसी बिरादरी की एक तरीके से स्वार्थ उनका, एक तरीके से उनको अपीस किए बिना सबका किस तरीके से काम किया जाता है, ये nayab saini ने बताया है। और nayab singh saini ने ऐसा नहीं किया कि केवल अपनी बिरादरी का काम किया, उन्होंने उस गरीब जाटों का भी एक तरीके से उनके बच्चों को नौकरी लगाने का काम किया जिनको hooda सरकार में एक तरीके से पूरी तरीके से उनको दरकिनार कर दिया गया था। लोग आज भी हमें कहते हैं कि यार कभी हम जाटों से मिले थे, हम कई गांवों में गरीब जाटों से मिले थे, उन्होंने ये कहा था कि हमें तो कहा जाता है, रोहतक की बात कर रहा हूँ मैं, हमें तो कहा जाता है कि जो hooda साहब है उन्होंने रोहतक चमका दिया और जाटों की तो यहाँ खूब चलती है। लेकिन वो हमें ये बता रहे थे भाई साहब ऐसा कुछ नहीं है, हमारे हम रोहतक ही में रहते हैं, लेकिन आप रोहतक की हालत देखिए सबसे बदतर है। बाकी आपको जो बड़े-बड़े सिटी हैं आपके haryana में वो ज़्यादा चमकते हुए दिखाई देंगे, बशर्ते आपका रोहतक। वहाँ पर जो गरीब जाट हैं वो ये बोल रहे हैं हमारी आज तक कोई सुनवाई नहीं हुई है, लेकिन जब से bjp की सरकार आई है उनके बच्चे आज नौकरी लग रहे हैं, कोई डीएसपी है, कोई एसपी है। तो लोगों का फर्क पड़ता है। अगर आप एक तरीके से काम करने की चाह हो आप में, तो वो nayab singh saini से अगर आप देखें उनके छप्पन दिन का कार्यकाल और आज उनकी जो विधायक दल के नेता के तौर पे उनको चुना गया है, ये काम बोलता है।
नाम नहीं काम बोलता है। तो काम बोल रहा है, भले ये वादा कांग्रेस का हो कि काम बोलता है, पर आज सच में nayab singh saini ने छप्पन दिन के काम से ये दिखा दिया है कि पाँच साल जो लोग बोलते हैं ना कम होते हैं कम होते हैं, उन्होंने ये दिखा दिया कि छप्पन दिन में किस तरीके से आप अपनी जाती हुई सरकार को बहुमत वाली सरकार में परिवर्तित कर सकते हैं। आप में बस दम होना चाहिए और कुछ कर गुजरने का उद्देश्य होना चाहिए, तब जाके ये सारा होता है।
जिस तरीके से विपक्ष अभी डाल रहा था, bjp में फूट डालने की कोशिश कर रहा था कि इंद्रजीत सिंह नाराज है bjp से, तो वहीं अब तो खुद जो विपक्ष है उसमें ही लड़ाई चलेगी कि विपक्ष का नेता कौन बनेगा, selja kumari बनेगा, सुरजेवाला बनेगा या hooda जी बनेंगे। अब क्या लग रहा है आपको?
तो जिस तरीके से आपने कहा है कि एक तरफ तो CM पद का पूरा ऐलान कर दिया है bjp ने, क्योंकि उनके पास बहुमत है तो पूरा ऐलान हो चुका है। दूसरी तरफ आप कांग्रेस को देखिए, जिन्होंने सबसे पहले ये तय करना था कि आखिर हार किसकी वजह से हुई, क्योंकि अगर आपने hooda जी को चेहरा बनाया है तो हार का श्रेय भी उनको लेना चाहिए। लेकिन hooda साहब तो अपने को बंद कमरे में पता नहीं कौन से किले में बंद हो रखे हैं, वहाँ से ना कोई बयान जारी हो रहा है ना कुछ हो रहा, क्योंकि उन्हें पता है अगर वो इस समय मीडिया के सामने आएंगे तो उनकी फजीहत होगी और किस तरीके से वो अपना एक तरीके से जीता हुआ किला bjp को सौंप के चले गए। तो उनसे पूछा जाएगा मीडिया के द्वारा, लेकिन वो अभी सामने नहीं आ रहे हैं। तो ये हलचल bjp कांग्रेस के अंदर मची हुई है कि आखिर विपक्ष का नेता कौन बनेगा। मैं आपको एक बात बता देता हूं, कांग्रेस के सूत्रों से हमें ये बात पता चल रही है कि ना तो इस बार kumari selja को विपक्ष का नेता बनाया जाएगा, ना सुरजेवाले के बेटे को बनाया जाएगा और ना ही आपके hooda साहब को बनाया जाएगा। किसी एक नए चेहरे पर इस पर दाव लगाया जा सकता है। जैसे आपने देखा होगा कि हर बार क्या होता था, अभी rahul gandhi विपक्ष के नेता हैं, इससे पहले आपने देखा होगा तो यहाँ पर आपके बंगाल के अधीर रंजन चौधरी को बना दिया जाता क्योंकि रिमोट कंट्रोल है, उनके नाम को आगे कर दिया जाता था।
अधीर रंजन चौधरी।
उससे पहले अब मल्लिकार्जुन खड़गे को आगे कर दिया जाता था। तो ये तमाम ये कांग्रेस की राजनीति है कि ऐसे रिमोट कंट्रोल ढूंढे जाते हैं जो उनका काम एक तरीके से वो कठपुतली होता ना, तो उनको नचवा के जैसे काम किया जाता है, काम कराया जाता है, एक मनोरंजन कराया जाता है, वैसे ही कांग्रेस को ऐसे कठपुतलियों की ज़रूरत है। तो अब नई कठपुतली की ज़रूरत अब देखी जा रही है और कांग्रेस ने ये तय कर लिया है कि जो बड़े-बड़े चेहरे थे इनकी वजह से हमारी जीती हुई बाजी को इन्होंने हराया है, तो अब एक नए चेहरे पर दाव किया जाएगा जो हमारी बात सुनेगा, क्योंकि अब तो रह कुछ नहीं गया haryana में कांग्रेस के पास, तो नए चेहरे पर ही दाव करके कुछ नए जो जाट को छोड़ के dalits को इस बार किसी बड़े चेहरे को दिया जा सकता है मौका विपक्ष के नेता के रूप में। और hooda जी की जो एक तरीके से वहाँ पर अब haryana में जो एक तरह बादशाह थी, मतलब बिना उनके हुड्डा जी के कांग्रेस में किसी का काम नहीं होता था, अब वो भी खत्म हो चुका है, हुड्डा जी का अब कुछ रह नहीं गया है। ये कांग्रेस की अगर एक तरीके से मैं सोचूं, अगर कांग्रेस फिर से अगर हुड्डा जी के नाम पे दाव लगाती है तो ये अपने ही पैर पे कुल्हाड़ी मारना जैसा काम होगा। और अब इस चुनाव से ये साबित हो गया है कि अगर आपके इतने बड़े-बड़े चेहरे भी अगर आपको जीत नहीं दिला पा रहे हैं, बल्कि इसके उलट वो हरवा रहे हैं, तो इन चेहरों को छोड़ के आप कांग्रेस को नई राजनीति की शुरुआत करनी चाहिए। haryana के लोगों से जाकर पूछना चाहिए कि आपको कैसा विपक्ष का नेता चाहिए, तभी हम एक उभरता हुआ एक अच्छा विपक्ष आपके haryana में देख सकते हैं। नहीं तो फिर वही बात होगी, फिर पाँच साल का इंतज़ार करना पड़ेगा, फिर चुनाव होगा। bjp तो लगातार अच्छे काम कर ही रही है haryana में और देश में कर ही रही है। अब इसका जो प्रभाव है, कल आपने देखा होगा महाराष्ट्र और झारखंड के चुनाव का ऐलान कर दिया गया है, उन पर भी पड़ने वाला है। फिर आने वाले delhi के चुनाव पर भी इसका परि-, जो परिणाम है haryana का, ये असर डालेगा। तो महाराष्ट्र में भी इस बार देखा जा रहा है कि जो महायुति है वो महाविकास अघाड़ी को इस बार पछाड़ने वाली है। झार-, झारखंड में भी हेमंत सोरेन की सरकार अब जाने वाली, क्योंकि वहाँ कांग्रेस का कुछ है नहीं, गठबंधन की वजह से उनकी दस पंद्रह सीटें आ जाती हैं, वो भी नहीं आने वाली इस बार। वहाँ पर bjp भी क्लीन स्वीप करने वाली है। तो तमाम जो haryana के रिजल्ट पे पूरे देश की एक आशा थी विपक्ष की कि अगर हम haryana जीत गए तो फिर से इनके आंदोलन शुरू हो जाते, फिर से इनके बड़े-बड़े जो टुकड़े-टुकड़े गैंग वाले वो सक्रिय हो जाते थे। अब कुछ महीनों तक ये शांत रहेंगे और अब शांत रहने का तो मौका मिल ही नहीं रहा है। चौबीस दिन बाद आपके महाराष्ट्र की वोटिंग है, झारखंड की वोटिंग है, तो पूरे तरीके से धराशायी हो चुका है विपक्ष।
इसके बाद delhi.
वो सोच रहे थे कि कुछ उन्हें समय मिल जाता महाराष्ट्र और झारखंड के लिए, अब वो मौका मिल नहीं रहा है। इनका ना गठबंधन का ढंग से ऐलान हुआ, ना सीटों का बंटवारा हुआ है, ना ही CM फेस कौन होगा ये पता चल रहा है। अंदर ही अंदर फूट चल रही है, कोई बोल रहा है इस वाली सीट पे मैं लड़ूंगा, नहीं तो मैं निर्दलीय खड़ा उठ जाऊंगा, जैसे haryana में हुआ था। तेईस बड़े नेता जो कांग्रेस के थे वो निर्दलीय उठे थे, उसमें से लगभग, अ, दस से ग्यारह सीटों पर कांग्रेस के विधायकों की हार हो गई। तो तमाम ये जानकारी आपको हम जो बता रहे हैं, ग्राउंड पे रह के हमने ये सीखा है कि अगर कोई नेता अगर अपने स्थानीय नेताओं का सम्मान नहीं करता, उनको अगर नज़रअंदाज करता है और ऊपर केंद्र से आई ऑर्डरों को फॉलो करता है, तो वो नहीं चलने वाला है। आपको काम करके डिलीवर करना ही पड़ेगा, आपको डिलीवर करना ही पड़ेगा काम। और अब युवा जो है वो सोशल मीडिया के माध्यम से आपकी हर पल की नज़र रखता है, आप क्या बयान दे रहे हैं, चुनाव पर इसका प्रभाव अंत तक पड़ता है। वोटिंग मशीन में जब तक लोग बटन नहीं दबा देते हैं तब तक चुनाव जारी रहता है। कई लोग कहते हैं कि चुनाव से एक दो दिन पहले ही चुनाव प्रचार बंद हो जाता तो ख़त्म हो गया मामला। नहीं, चुनाव प्रचार तब ख़त्म होता है जब ईवीएम का बटन दबा दिया जाता है, तब होता है ख़त्म। जब तक शाम के छः नहीं बजे तब तक आपका चुनाव जारी रहता है। और अब महाराष्ट्र और झारखंड में ये देखा जाएगा कि क्या लोग haryana की तरह इस बार bjp का साथ देते हैं या bjp को हटाते हैं, ये देखने वाली बात होगी। कांग्रेस में कोई परिवर्तन नहीं लग रहा है उनको। आज जम्मू कश्मीर में आज वहाँ पर CM की शपथ हुई है, आप देखिए वहाँ पर जो आपके उमर अब्दुल्ला हैं, उन्होंने कांग्रेस को हटा दिया।
हम्म, बाहर से समर्थन देने के बाद।
वो इसलिए है कि कांग्रेस को चाहिए था, डिप्टी चीफ मिनिस्टर भी चाहिए, आपका स्पीकर भी चाहिए, सब कुछ तुम्हें ही चाहिए। सीट तुम्हारी पाँच छः आ रही हैं, सात आठ आ रही हैं। जो सीट आपके उमर अब्दुल्ला जीत सकते थे वो भी हरवाने का काम किया उन्होंने। रिजल्ट आने के बाद यही बोला कि कांग्रेस ना भी होती तो हम तो जीत ही रहे थे। तो हर जगह अपमानित हो रहे हैं। खाली फोटो शो ऑफ करने के लिए rahul gandhi आज वहाँ पर फोटो खिंचा रहे हैं, क्योंकि और जगह तो उनके पास haryana में कुछ था नहीं, तो कहीं ना कहीं फोटो खिंचानी थी, वहीं है जम्मू कश्मीर में चले गए, कुछ है ही नहीं वहाँ। क्या है उनका, ना कोई शपथ लिया कांग्रेस का। अब बाहरी से समर्थन देने के काबिल बचे हो। एक जमा एक जमाना हुआ करता था कि बिना कांग्रेस के कोई राज्य ही नहीं हुआ करता था। हर जगह केंद्र में भी कांग्रेस, राज्य में भी कांग्रेस, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में भी कांग्रेस, जिला पंचायत में भी कांग्रेस, आपके ये कॉरपोरेशन में भी कांग्रेस, प्रधान भी कांग्रेस, सारे कांग्रेसी। आज ये वाला जमाना आ गया है कि कोई प्रधान के लिए भी कांग्रेसी अगर कोई खड़ा हो जाता है, अगर पंजे का निशान कहीं लोगों को दिख जाता है तो उस पर लोग पंजे से चमाट मारने का काम करते हैं अपने vote से। तो अब बिल्कुल ही कांग्रेस एक विलुप्त होने की स्थिति में आ चुकी है। rahul gandhi को जब तक ढोती रहेगी कांग्रेस, जब तक rahul gandhi को ढोती रहेगी कांग्रेस, तब तक कांग्रेस का उदय नहीं होने वाला है। नए चेहरे पर दाव करिए, नहीं तो प्रधानमंत्री modi हैं। कई लोग हमें ऐसे ही मजाक मजाक में लोग कह देते हैं, अभी तो चलो ठीक है कि अभी चाय वाला है, लेकिन इसके बाद आने वाला है गाय वाला। तो yogi जी के लिए पूरी तरीके से पूरे देश में एक तरीके से लहर चल रही है। अगर कांग्रेस जल्द नहीं संभली तो वो दिन दूर नहीं है कि अब उसके बाद yogi जी का राज आ जाएगा। और एक बार yogi जी का राज आ गया, मैं बता दूं आपको, जहां भी आज कांग्रेस की जो सरकारें एक छत्र राज कर रही हैं, वहां भी वो दिन दूर नहीं जब वहां पर भगवा पताका लहराएगी और वहां पर yogi जी का एक तरीके से डंका बजेगा। तो कांग्रेस के लिए यही अच्छा होगा कि yogi जी के आने तक एक नया चेहरा देश को दें विपक्ष के नेता के रूप में। rahul gandhi से नहीं होने वाला है। जलेबी की फैक्ट्रियों से, आलू से सोना बनाने वाली मशीनों से, और आपके ख़त्म टाटा बाय बाय, दस दिन में मैं किसानों का माफ़ कर दूंगा, ऋण माफ़ कर दूंगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, आपको खटाखट खटाखट खटाखट, कुछ नहीं चलेगा। haryana की जनता ने बता दिया, निकलो फटाफट फटाफट फटाफट। तो rahul gandhi जी, आप अगर अपनी और बेइज्जती नहीं कराना चाहते हैं तो जिस तरीके से अमेरिका के टूर पे गए थे, लगभग आपके 206 कंट्रीज़ हैं दुनिया में, तो एक एक दिन अगर उनका भी सफ़र करें आप तो भारत जोड़ो यात्रा से करने से कोई फ़ायदा हुआ नहीं। निन्यानवे सीटें आई, जैसे सचिन तेंदुलकर लगभग 22 बार आउट हुए थे निन्यानवे पे, वो जब अपना शतक बना रहे थे सौवां वाला, तो उनसे बन ही नहीं रहा था। लोगों ने कहा ये तो संन्यास ना ले ले कहीं, वो तो कभी भगवान ने उनको एक तरीके से मौका दे दिया, उस दिन उन्होंने सौवां शतक बना लिया। तो एक तरीके से मैं कह रहा हूँ निन्यानवे पे हैं, अभी भी संन्यास ले सकते हैं, क्योंकि वो बड़ी मुश्किल से निन्यानवे आई है। वो कुछ bjp की गलतियों की वजह से, कुछ ऐसे 400 पार के नारों की वजह से हो गया। अब वो नहीं होने वाला है। एक बार तुक्का लग जाता है, अखिलेश यादव से एक बार सैंतीस सीटें आ गई, अब नहीं आने वाली हैं। तो अभी भी संभलना है तो संभल जाइए, नहीं तो महाराष्ट्र और झारखंड और delhi के जो रिजल्ट हैं वो आपको बता देंगे, और आने वाले यूपी उत्तराखंड के चुनाव आपको ये बता देंगे कि भाई साहब rahul gandhi जी हाथ जोड़ लीजिए, तुरंत निकल जाइए। और कांग्रेस के जो नेता, भविष्य के जो उभरते हुए नेता हैं, युवा शक्ति है, उसको मौका दे दीजिए। बहुत हो गया परिवारवाद, बहुत हो गया गांधी वाड्रा गांधी वाड्रा गांधी वाड्रा, अब देश इसके पीछे नहीं चलने वाला आपके साथ। अब नए सिरे से एक मौका दीजिए। और जो इनके कुछ चाटुकार लगे रहते हैं इनके पीछे, जो आपके जयराम रमेश हों, और एक तो IT cell की जिस तरीके से निन्यानवे सीटें आती है, ऐसे जश्न मना के सुप्रिया श्रीनेत आ जाती हैं, हर मौके पे आगे आ जाती हैं। ये वह जो के सी वेणुगोपाल हैं, इनको हटाइए, नया अपना एक तरीके से एक पूरी टीम बनाइए, rahul gandhi को भी हटाइए, नए चेहरों को मौका दीजिए, तब जाके कांग्रेस की नैया पार लगी। नहीं तो haryana वाला रिजल्ट महाराष्ट्र और झारखंड में दोहराने से कोई नहीं रोक सकता, कोई भी नहीं रोक सकता। और केजरीवाल, अगर आप मुझे सुन रहे हो, बहुत हो गई नौटंकी, बहुत हो गई एलजी ने रोक लिया, बहुत हो गया कि modi ने मुझे रोक लिया, अब ये कुछ नहीं चलने वाला है। लोगों को पता लग गया है कि फ्री के तुम्हारे जो वादे हैं वो वैसे ही खोखले हैं जैसे गोलगप्पे का बिना पानी के गोलगप्पा होता है ना, वैसा ही खोखला है। अगर उसको यूं कर देंगे तो वो फूट जाएगा। अब वो दो साल के शासन के बाद वो फूट चुका है। अब धीरे-धीरे लोग उसमें कमल खिलाने की बात कर रहे हैं। और delhi में जो लंदन बनाने की बात की गई थी, लंदन तो नहीं बन रहा है, लेकिन जो झुग्गी तुम और यमुना की गंदगी को पूरे delhi में फैलाने की बात कर रहे हो वो अब नहीं है। और तुम ये जो पटाखों का नौटंकी करते हो ना, हर बार दीपावली आने से पहले पटाखे बंद कर देते हो, इस बार तुम्हारी सरकार भी बंद हो गई और तुम्हारा जो ये शीश महल है ये bjp की सरकार आने के बाद ये भी बंद हो जाए। और जाते जाते haryana के लोगों से तमाम हम दोनों दो महीने तक रहे, जिन जिन लोगों ने भी haryana के लोगों ने हमारा सहयोग किया उनको बहुत बहुत धन्यवाद। चाहे हम सोनीपत रहे, पानीपत रहे, लाडवा में रहे, तमाम लोगों ने सहयोग किया। जिस तरीके से हम गांव-गांव में जाते थे, कहीं छाछ पिलाते थे, कहीं कोल्ड ड्रिंक पिलाते, क्योंकि गर्मी का महीना था। तमाम हर लोगों ने सहयोग किया, किसी ने फ्री में कुछ खिला। तो मेहमान नवाजी जो आपके haryana की है वो तो किस तरीके से उनके साथ हमने हंसी मजाक किया, तो जि, जिस तरीके से उन लोगों ने हमारा सहयोग किया उसके लिए हम बहुत बहुत धन्यवाद हैं आप सभी लोगों के।
ऐसे ही प्यार बनाए रहे,
और लेकिन कई लोगों ने भी हमारे साथ बदसलूकी की। सोनीपत में आपने देखा होगा yogi जी की रैली में हुआ था। कोई बात नहीं, ऐसे ग्राउंड रिपोर्ट करते हुए आपके लिए हम ऐसे सह लेंगे, लेकिन आपका प्यार बरकरार रहना चाहिए आने वाले चुनाव में भी।
चलता रहता
तो आपसे हम फिर मिलेंगे और haryana के लोगों से हम कहेंगे राम राम जी,
महाराष्ट्र। और तो इसी के साथ अब हम आपसे विदा लेते हैं। राम राम सभी को, और अब मिलेंगे हम आपको महाराष्ट्र के चुनाव पर।
राम राम जी।
धन्यवाद।